राजस्थान के नए मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा जब से मुख्यमंत्री बने हैं, तब से लगातार उनकी परीक्षा जारी है। नए नए मुख्यमंत्री बने, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और अमित शाह ने उनके ऊपर विश्वास जताया और राजस्थान की कमान भजनलाल शर्मा के हाथ में दी। जैसे ही मुख्यमंत्री बने, लोकसभा के चुनाव सामने आ गए। लोकसभा में 11 सीटें उनको गंवानी पड़ी, जो कि पिछली बार क्लीन स्वीप 25 सीटें राजस्थान से थी, उसमें इस बार 11 सीटें विपक्ष को चली गई। इस परीक्षा में कैसे जैसे पास हुए, नए नए थे, इसलिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी विश्वास जताया। इसके बाद अब एक बड़ी परीक्षा उनके सामने आ गई है, वो है उपचुनाव। उपचुनाव में लगभग देखा जाता है कि जिसकी सरकार होती है, उपचुनाव के नतीजे उसी के पक्ष में जाते हैं। लेकिन क्या इस बार हो पाएगा ऐसा? भजनलाल शर्मा लगातार प्रयास कर रहे हैं और इससे पहले बजट पेश करने की भी कवायद जारी है। प्री बजट की बैठकें लगातार जारी है, लेकिन प्री बैठक प्री बजट की जो बैठक है उसमें वही अधिकारी नजर आते हैं जो अशोक गहलोत यानी कि पूर्व मुख्यमंत्री अशोक गहलोत को के रणनीतिकार होते थे या उनको सलाह देते थे। तो कहीं ना कहीं अब भजनलाल शर्मा को इस रणनीति में भी बदलाव करना होगा कि उन रणनीतिकारों को, उन सलाहकारों को बदलना पड़ेगा, नहीं तो वो सलाहकार वही सलाह देंगे जो पिछले कई सालों से देते आ रहे हैं। और उनकी वजह से वसुंधरा राजे चली गई और उसके बाद मुख्यमंत्री अशोक गहलोत यानी कि पूरे मुख्यमंत्री अशोक गहलोत की भी सत्ता चली गई। अब यदि कुछ अलग करके दिखाना है तो भजनलाल शर्मा को कुछ बोल्ड निर्णय लेने होंगे, जैसे कि एक बड़ा निर्णय उन्होंने लिया महिला आरक्षण को लेकर, शिक्षक नौकरियों में, थर्ड ग्रेड की नौकरियों में, जिसको लेकर अब लगातार कहीं-कहीं विरोध देखने को नजर आ रहा है। लेकिन इन सब विरोध का सामना करना पड़ेगा, क्योंकि कुछ बदलाव करना है तो कुछ बोल्ड निर्णय लेने पड़ेंगे। भजनलाल शर्मा को यह देखना होगा कि राजस्थान के भविष्य को बदलने के लिए यदि 1-2% नुकसान होता भी है तो उसको सहन करना होगा। महिला आरक्षण इसलिए भी जरूरी है कि महिलाओं को अब बराबरी का हक दिया जाना जरूरी है, महिलाओं को आगे बढ़ाना जरूरी है और महिलाओं को कंधे से कंधे मिलाकर चलना भी अब जरूरी है। महिला वोटर भी ज्यादा है, इसलिए उनको साधना भी भाजपा के लिए जरूरी हो जाता है। अब बात करें कि जिस तरीके से परीक्षा उपचुनाव में भजनलाल शर्मा की होने वाली है वो महत्वपूर्ण है, क्योंकि उपचुनाव की बात करें तो खींवसर की सीट खाली हो चुकी है, साथ ही दौसा, झुंझुनू, देवली उनियारा और चौरासी। ये सब सीटें यानी कि पाँच सीटों पर उपचुनाव और उनकी तारीख की घोषणा भी हो चुकी है। तो अब देखना होगा कि क्या इन पाँच सीटों के ऊपर भाजपा अपने उम्मीदवार उतार कर जगह और सीट को काबिज कर पाएगी। सबसे बड़ी चर्चा है हनुमान बेनीवाल और कांग्रेस के गठबंधन को लेकर, क्योंकि हनुमान बेनीवाल ने लोकसभा चुनाव में कांग्रेस के साथ गठबंधन किया और उनका कहना अब यह है कि उनकी वजह से कांग्रेस की इतनी सीटें आई है। तो अब क्या विधानसभा चुनाव में उनके साथ कांग्रेस गठबंधन करेगी और करेगी तो कितनी सीटों, पाँच में से कितनी सीटों पर वो मानते हैं, क्योंकि उनका दावा देवली उनियारा सीट के ऊपर भी है, साथ ही खींवसर सीट के ऊपर भी है। तो ऐसे में क्या टेबल टॉक होगी और क्या कांग्रेस सहमत होगी कि उनको कहीं ना कहीं एक दो सीटों पर सीट दी जाए और उनके लिए छोड़ी जाए, क्योंकि अब टफ मुकाबला है, चाहे वो खींवसर हो, दौसा हो, झुंझुनू हो या फिर देवली उनियारा, चौरासी जहाँ से राजकुमार राउत आते हैं, ये सब सीटें बड़ी कांटे की टक्कर वाली है। खींवसर की बात करें तो कहा जा रहा है कि हनुमान बेनीवाल की पत्नी कनिका बेनीवाल या उनके भाई नारायण बेनीवाल को हनुमान बेनीवाल उतार सकते हैं, लेकिन कयास ये भी है कि कहीं भाजपा की तरफ से ज्योति मिर्धा मैदान में आ गई तो फिर हनुमान बेनीवाल को मजबूरन इस सीट पर खुद चुनाव लड़ना पड़ेगा। तो क्या फिर वो लोकसभा की सीट वापस छोड़ेंगे और क्या इस विधानसभा सीट पर वापस से वो चुनाव लड़ेंगे? बहरहाल देखना होगा कि क्या आने वाले समय में होता है, लेकिन फिलहाल के दृष्टिकोण और फिलहाल की नजर से ये नजर आ रहा है कि ये पाँच उपचुनाव भजनलाल शर्मा की कड़ी परीक्षा लेने वाले हैं। साथ ही आपको बता दें कि भजनलाल शर्मा जब से मुख्यमंत्री बने हैं उनके मंत्री भी उनके कहीं ना कहीं काबू में नहीं है। पहले लगातार कृषि मंत्री किरोड़ी लाल मीणा चुनाव को लेकर कह रहे थे कि वो इस्तीफा देंगे, इस्तीफे की उन्होंने पेशकश भी कहीं अंदरूनी की है, क्योंकि उन्होंने जिन सीटों पर दावा किया था वो सीट लोकसभा में वो जिताकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को नहीं दे पाए। इसके बाद अब धीरे धीरे किरोड़ी लाल मीणा भी पटरी पे आ रहे हैं। हमें लगता है कि किरोड़ी लाल मीणा को कृषि विभाग मिला है और उसमें बहुत बड़े काम हैं किसानों के लिए और किसानों के कल्याण के लिए उनको करते रहना चाहिए, क्योंकि वो सड़क के नेता हैं, हर नब्ज जानते हैं किसानों की क्या समस्या है, वो भली भांति और अच्छे से उनसे ज्यादा कौन जान सकता है। साथ ही अब एक और विवाद सामने आया है, कहा जा रहा है कि इसकी शिकायत आलाकमान तक पहुँच चुकी है और वो है शिक्षा मंत्री मदन दिलावर। लगातार अपनी बयानबाजी के लिए वो जाने जाते हैं, लेकिन इस बार उन्होंने आदिवासी समाज और कहें कि राजकुमार रोत को लेकर बड़ी टिप्पणी की है। उनका कहना है कि राजकुमार रोत या फिर आदिवासी जो हैं वो हिंदू ही हैं और यदि वो नहीं हैं तो डीएनए टेस्ट करवा लिया जाएगा। इसको लेकर अब राजकुमार रोत जो कि अब सांसद हैं, उन्होंने डीएनए टेस्ट उनके घर पर, बंगले पर भेजने की कवायद शुरू कर दी है। बहुत से आदिवासी समाज में भी इसको लेकर रोष व्याप्त है। हालाँकि मदन दिलावर ने दूसरे दिन ही प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कहा कि मेरे बयान को गलत तरीके से पेश किया गया, मैंने आदिवासी समाज के लिए नहीं कहा। और दूसरी तरफ़ किरोड़ी लाल मीणा ने भी अब कहा है कि अब सनातनी हिंदू हैं, तो कहीं ना कहीं आदिवासी समाज में ही अंदरूनी टकराव भी अब देखने को मिल रहा है। लेकिन मदन दिलावर के खिलाफ लगातार रोष जनता में व्याप्त है। इसको देखते हुए मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा को अब देखना होगा कि किस तरीके से मंत्रिमंडल को भी अब एक साथ एकजुट रखा जाए और जो बोलने की भाषा है उसको संयमित रखा जाए। कहा यह भी जा रहा है कि लोकसभा चुनाव के बाद जिन जिन मंत्रियों को ज़िम्मेदारी दी गई थी लोकसभा सीटों की, वहाँ से हारने के बाद छह से सात मंत्रियों ने इस्तीफे की पेशकश कर दी है। तो माना यह जा रहा है कि जल्द ही अब मंत्रिमंडल में भी फेरबदल हो सकता है। साथ ही आज की एक ताजा घटना जिसमें देखा गया कि वसुंधरा राजे को संघ परिवार के एक बुज़ुर्ग व्यक्ति जब माला पहनाने जा रहे थे तो गुलाब चंद कटारिया ने उनको मना कर दिया। उनका तर्क था कि ऐसे बीच बीच में माला पहनाने से व्यवस्था भंग होती है, ठीक नहीं रहता है। इसके बाद आज एक बड़ा हमला वसुंधरा, पूर्व मुख्यमंत्री वसुंधरा राजे ने बोला, जो कि एक पहला मौका था लोकसभा चुनाव के बाद, जबकि कयास लगाए जा रहे थे कि उनके बेटे को केंद्र में मंत्री पद मिलेगा, लेकिन बावजूद उसके अब माना जा रहा है कि उन्होंने राजस्थान की राजनीति पर एक बड़ा निशाना साधा है। उन्होंने कहा कि वफा का वो दौर अलग था और अब जो है जिनको अंगुली पकड़कर चलना सिखाया वो वो ही अंगुली काटने लग गए। तो बड़ा बयान ये देखने को मिला है आज वसुंधरा राजे की तरफ़ से। वसुंधरा राजे ने किसको लेकर ये कहा है, ये अब देखने वाली बात है, क्योंकि वसुंधरा राजे का ये बयान आना बहुत ही महत्वपूर्ण है। बड़े लंबे समय बाद उनका ऐसा बयान आया है, क्योंकि वो लगातार चुप्पी साधे हुए थी, चाहे लोकसभा चुनाव हो चाहे विधानसभा चुनाव हो, वो शांत थी। लेकिन आज जिस तरीके से उनका बयान आया है वो महत्वपूर्ण हो जाता है। बहरहाल देखना यह होगा कि भजनलाल शर्मा किस तरीके से उपचुनाव में एक बार फिर कमान संभालते हैं। साथ ही हनुमान बेनीवाल क्या कांग्रेस के साथ मिलकर काम करते हैं या फिर दौसा झुंझुनू जैसी कई सीटों के ऊपर सचिन पायलट की समस्या बढ़ा देंगे, क्योंकि देवली उनियारा जैसी सीटों के ऊपर अब जो है हनुमान बेनीवाल दावा कर रहे हैं कि वहाँ से अपना उम्मीदवार भी वो उतारेंगे। ऐसे में महत्वपूर्ण हो जाता है कि खींवसर सीट से कौन भाजपा की तरफ़ से उम्मीदवार होता है, उसको देखते ही हुए आरएलपी हनुमान बेनीवाल अपना उम्मीदवार यहाँ से उतारेंगे। लगातार खबरों में बने रहिए हमारे साथ, हम अगली खबर लेकर फिर हाजिर होंगे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।